आदेश या फैसला जो भी आता है हमेशा कुछ असर देखे जाता है और देखे जाता है आरोपित्यारोप और देखे जाता है सियासी सरगर्मिया खेर हमारे देखे में तमाम तरह के आदेश तमाम तरह की ब्योस्थाएं लागू रहती है और साथ ही साथ इन ब्योस्थाओं में आम जनता का एक महत्पूर भूमिका भी रहती है लाब भी रहता है और जनता के बिकास को लेकर भी तमाम तरह की जो ब्योस्थाएं हैं हमारे इसमें उन पर भी समय समय पर बदलाव होते रहते हैं ऐसा ही बदलाव मैं संसुदन एक सो तीन के तहट 2019 में किया गया जब सबंड गरीब यानि जो गरीब हैं वो सबंड कोटे से हैं उनके लिए EWS की ब्यास्था लागू की गई और जैसे यह ब्यास्था लागूई तो बहतर पहल को देखते हुए इसका लोगों ने स्वागर भी किया पर साथी साथ जहां पर हमारे दिसमें एक जो लोकतांतिक ब्यास्था है उसमें बेपर्च जरू होता है और इसका बिरोड भी होता है तो बिरोड हुआ और को मिटाने के लिए शुरू की गई है और अगर यह आर्थिक अधार पर आर्चन दिया जा रहा है तो इसमें FCST को भी सामिल किया जाना चाहिए इसमें केवल समयंड क्यों है पर सरकार की दलील यह है कि जो पहले के अरचन है वो सबू लागी रहेंगे इसमें कोई समयंड अ जरूरी है क्योंकि हमारा सम्मिदान बोलता है कि सब को अधिकार मिले मौले का अधिकार भी और आपको जीने का अधिकार भी समानता का अधिकार भी जिसके तहत यह ब्योस्ताय लागू की जाती है समय समय पर बदला जरूरी होता है समय समय पर ऐसी ब्योस्ताय लागू की जिन से देश के हर बर्ग को लाब मिले। हाला कि जो फैसला आज लिया गया इतिहासी फैसला था याचिका दाखिल की गई थी उसके बार याचिका फैसला आया फैसला आया जहां पर पांच जजों की पीड़ बैठी हुई थी जिसमें अगर हम बात करें तो उन पांच जजों में तीन लोगों ने इसको अपनी स्हीमति बताई, उनने नहीं नहीं जूवात Are सब्सक्राइब के यह Carnival को एवस्थान थीख की साथ यान नशीजान सिराल होास सब्सक्राइब कोई सब्सक्राइब पीछरे हैं तो उनको आगे बनाने की जिम्मेदारी भी सरकार की है और सरकार ने अगर फैसला लिया है तो कोई दिक्तर इसमें नहीं होनी चाहिए खेर यहाँ पर बेउस्थाय लागू की गई और लागू करने के बाद जब याजिका दाखिल की गई तो अगर अगर आप याजिका की बात करें तो लवा लवा एक हपते पहले इस पर एक हपते गहन चर्चा हुए फैसला सोचिट कर लिया गया आज फैसला दिया गया पाच जज़ थे जिसमें एक CGI भी थे यू ललित और अगर अन्य जज़ों की बार करें जिनिस मायुस्वरी भी थे एलम बेला एम त्रिवेडी भी थी इसके लागर हम बात करें तो जेपी पारदीवाला भी थे और एसरविंड भी थे और यू ललित भी थे जिसमें से यू ललित और एसरविंड इन्होंने इस पार सहमेटी ज़ता ही उन्होंने का ये फैसला ठीक नहीं है जबकि तीन जज ने फैसले को सही थावित किया और तीन दो की वियुस्था के साथ ये फैसला लागों गया पर इस से महरपूर बात यहाँ पर ये है कि जब जब कोई वियुस्थित लागू होती है तो फिर बवाल क्यों होता है 19 में लागू किया है कि 19 में लागू होने के बार इस पर चर्चा होनी शुरू हो गई और साउर्ट की पार्टियों में दिक्कतें सुनी हुई और उन्हाने इसके खिलाब याचिका डाली अगर सबसे पहले बात करें तो आरचण होता क्या है आरचण यानि प्रमुक्ता आरचण यानि आपको यहां आगे बढ़ने के लिए अलग से कुछ ब्योस्थाइं दी जाती है हमाई सम्मिदान के तहएं चाहे नौकरी का अरचण हो चाहे अन अधिकारों का अरचण हो हमाई आरचण व्योस तक चलती रहती है आरचण का हम जो मूल उद्यस से के वली है कि सामाज़ी के असमानता है उसको खतम करना है बेरवा खतम करना है और जो तबके पिछड़े हुए हैं उनको विकास की धारा में लेकर आना है मैटपूर पर साथी साथ समय समय पर समिष्छा हो और तमाम चीज़ें ऐसी होती है जो गरीब भी होते हैं सवन भी होते हैं वो भी पिछड़े जाते हैं तो उन सवनों को क्या जिसके लिए कें सरकार द्वारा बैतर पहल की गई और पहल के तहत यहां पर 2019 में सम्मिधान में 103 भा संसोधन करके EWS आरचण की व्योस्था अगों होने के बाद जो घटना करम रहा है वो आपके सामने है अर्थिक आधार पर आरचण बहुत जरूरी है और मेरा मानना तो यह है कि अगर आरचण देना ही है तो जाज़गर व्योस्था पर आवसकत नहीं है अगर बास्तम में आरचण देना है तो मेरी ख्याल से की राय नहीं है और यह आनवर समय में किस तरह लोगों की राय बन सकती है यह भी जरूवी नहीं है पर आर्चण का लाव अगर देना है तपों को तो सबसे पहले व्योस्ते देखना पड़ेगा या रचण की रूप रेखा क्या है और जरूवर क्या है चर्चा महत्पूर आपको रूबरू करा दूँ निता बास पासे केसी बहाई अपना पच्छ राखेंगे नितिन सिंग यादा भाई समय पार्टी आप पच्छ रखेंगे और समण महासंग से सुनिल कुमार देवेदी आपना पच्छ रखेंगे आप सभी महानों को बहुत स् चर्चा में सामिल करेंगे तो पहला हमारा सवाल रहेगा दिली विजवर्जन जी से दिव जी काफी समय बारे आप फैसला आया है और चर्चा महत्पूर है क्योंकि जो फैसला है इसको सुप्रीम कोर्ट के तीन जजों ने इस पर स्यामती जटाई है और कहा है समयदानिक फ सिवाई यहां पर बड़ा फैसला हुआ और चुकि अब जो ब्यवस्था थी उन्निस में केंड की भास पर चकवाजारा की गई थी उसके बाद यहां फैसला आया है और EWS आरच्षण को समयदानिक बताया है और चलता रहेगा अभी फिराल दस परसेंट आरच्षण गवी सर्वाण को मिलता है कैसे देखते हैं आप बहुत बहुत धन्यवाद एक तो आपने बहुत ही अच्छा विशे रखा है और हमें लगता है जुरंत विशे भी है आज जि अभी कई सारे जो पार्टियों के प्रवक्ता है और विशे सगी है विशे के उन्होंने निर्णे सुप्रीम कोर्ट के निर्णे पे भी टिपढ़िया की ऐसे में आपने जो विशे चुरा है बहुत ही महत्तपूर विशे है और हमें लगता है पूरे देश की नजर राज इ इसकी चर्चा हो रही है तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद एक अच्छा विशे आप लेकर के आए देखिए गोरो जी जो पहली बात तो ये है कि जब मानिय उच्चतम ने आयले का निर्णे आ गया फैसला आ गया उसके बाद हमें लगता है किसी प्रकार की कोई टिपड लेक्या और शिक्ता नहीं बसती बस ये जरूर है कि आप सवर्थन कर सकते हैं आप उसको उसका गैर सवर्थन कर सकते हैं अलग बात है लेकिन सुप्रिम कोट किसी भी चीज की बहुत ही बारीकी से विश्नेशनर करने के बाद उसकी गवीरता को समझने के बाद कोई जड़ पतन किया और देखिए अगर हम सामाजिक समानता की बात करें देश में समरस्ता की बात करें तो अब क्या हो रहा है कि जिन चीजों को उसके कानون बना और आज उसकी विप्रीद सिती कहीं ने कहीं देखने को मिलती है। जैसे आप देख लीजिए कि अगर एक घरेलू हिंसा के लिए और साथी साथ इसी तरीके से जो शादी सुदा महिलाएं थी उसमें देहज उत्पिलन को ले करके जो कानून बना आज उसका बहुत ज्यादा दुर्प उनके दुरूपयोग के वज़े से तबाब सारे परिवाद टूट रहे हैं और साथी साथ कहीं न कहीं महिलाओं के दौरा और खास करके मैट्री मौनी मौमलों में महिलाओं के दौरा पूर स्प्रीड दिखाई देता है। जै और आज इस तरीके की खबरे पेपर में, प्र और क्या हुआ कि उच्टब ने आयले को फैसला उसमें भी देना पड़ा कि इस एक्ट में जब तक की चीजें गंभीरता से सामने ना आ जाएं जब तक जांच ना हो जा तक ग्रिफतारी ना हो लेकिन उसका भी भिरोधा है सामने सदर में कानून बना करके उसको फिर से पास क गया जैसे कानून था वैसे उसको रखा गया तो क्या है कि चीजों का दुर्प योग अभी क्या है कि यह जो आरच्छड की प्रिक्या है आरच्छड की प्रिक्या में यह है कि जो 50% टोटल आरच्छड है 27% OBC और उसके बाद में CST तो आप यह देखिए कि कहीं पर भी खा हाई को ले करके दो चीजों के लिए जो WS कोटा बनाएगे सिर्फ दो चीजों के लिए यह ऐसा रही कि आप चुराओं रहेंगे तो आपको आरच्छड का लाब मिलेगा इसका कोई लाब नहीं मिलेगा केवल दो चीजों के लिए रखा गया है बाकी चीजों में कहीं पर इसारचल का लाब नहीं मिल लाइए अब क्या हो रहा है कि जब भी काउंसलिंग होती है तो आप देखिए कि 80 परिस्टर सीटे OBC और इस टी से भर रही हैं क्या हो रहा है उसके बाद में 20 परिस्टर सीटे जनर्रल की भर रही हैं तो जो गरीब सवन है वो कहा जाए जो गरीब सवाण है वो कहा जाए अब समस्या यह आती है क्योंकि जो बच्चे हमारे ओबी सी भी सेलेक्ट हो रहे हैं जो जो क्या कर रहे है कि जैनल कोटे की उन्होंने सीट ली और उसके बात क्या हुआ कि पता चलना है कि सो सीटों में से बीस बच्चे ओबी सी के दस बच्चे सी के सेलेक्ट हो गए और बात में जो पचाफ सीटों अच्छा उसमें तो पूरा उनको लाब मिली रहा है यह सुप्रिम फैसला आया है कि यह जो अरच्चड की विवस्ता जो की गई है दस पिस्त कोटे की विवस्ता की गई है और खास करके यह कहीं पर भी जाती और दर्म के आधार पर नहीं है यह जो है गरीबी और अमीरी की भीज की खाई को पाटने की रहे एक तरीके से जो बच्चे बिलकुल नहीं पढ़ पा रहे हैं उनको भी एक भौका मिले और सिर्फ दो चीजों में पढ़ाई में और जाब्स को लेकर के हैं बाकी कहीं पे भी और तमाम सारे अरच्चन की आ क्राबर काउसर मिलना की जा कि, जिस समेच temps and conditions थी, उसके अंतरग थी, वो तबको आपने श्यू कार कि जब आपने जाप को ऐसे र्टिक किया, लेकिन उसके बाद भी क्या हुआ, कि आपकी 20 साल की सर्विस के बाद, पता चला है कि, आपकी तीस साल में आपकी नोगी रगी, बीस साल तक आप एक ही आफिस में बैटे हैं, और आगे के दस साल आपको जाब और करनी है, उसमें अगर पास के जिले में भी करी ट्रास्फर हो गया, वो भी हाई कोर्ट सुप्रेमिन कोर्ट ते हमारे पास भी आते हैं कैसे, हम भी करते हैं अगर क्लाइट अबारा चाह रहा है तो हम भी करते हैं, कि भाई आप नहीं चाह रहे हैं, ट्रास्वर आपका हो रहा है, तो उसको हम भी डालते हैं, रिट तो हर चीज़ पर पढ़ने लगी है, लेकि जहां तक ऐसे मामलों को ले करके हैं, यह सिर्फ और सिर्फ राजरित के आप लाब लेने के लिए, और कहें न कहें किसी वर्ग विसेस को संतुष्ट करने के लिए, आप देखिए, यह जब भी बात आती है, अभी आप देखिए, इसके पहले क्या क्या कुछ नहीं हुआ, जो लोग आतकवादी थे, उनके मुकद्बे तक पार्टिया वापस ले नहीं थी, इसलिए, कि वो वर्ग विसेस को संतुष्ट कर सकें, माननी उच्छ तब नहाले नो इसमें फटकार लगाई, कि नहीं मुकद्बे वापस नहीं हो सकते हैं, यह मुकद्मा कोई बेक्टिकत मुकद्बा नहीं है, यह पूरे राश्ट के पित मुकद्मा है, अगर अगर कोई बेक्टि चाहे, इसको वापस लेड़ा, वापस नहीं लिया जा सकता है, तो कुल मिला करके जहां तक जहां पर भी राश्टी है, जित की बात हो, सामाजिक समरस्ता की बात हो, हमें लगता है, वहाँ पे राजनीती नहीं होनी चाहिए, वहाँ पे एक सार्वोमि प्रणे पार्टियों को मिलकर के लेना जाएं. गौरब भाई, मेरी व्यक्तिकत राय यह है कि इस देश में आरक्षन होना ही नहीं चाहिए, तूसरा, अगर होना चाहिए तो वह आर्थिक आधार पे ही होना चाहिए, जाती के आधार पे नहीं होना चाहिए, क्योंकि आरक्षन जिस देश के साथ इस देश में लागू किय अगर आप जातियों का उथान करेंगे तो व्राइक्ति का उथान होगा तरहा जातियों बन गया है, पॉलिटिकल इशू बन गया है, पॉलिटिकल माइलेज लेने का तरीका बन गया है, खेर इन सारी बातों के इतर, जो सुप्रीम कोर्ड का फैसला आया है, 10% EWS के रेजरवेशन को ले करके, मैं भी सामाजिक रूप से बात को समर्थन देता हूं कि जो लोग सिक्षा पर निरफर करती है, अगर आपको सिक्षा में पूरी तरीके से रेजरवेशन मिल गया है, और वहाँ पर आप बहतर कर सकते हैं, संसाधन मिल जाने के बात, तो फिर नौकरी में आरक्षन क्यों करा चाहिए, बहुत सही बात है, नौकरी में जो बहतर करके ले जाए जब आप रिजरवेशन सब को दे रहे हैं, सिक्षा में तो जो अपने आपको बेहतर कर पाएगा, वो नौकरी में आगे निकल जाएगा, बहुत सही बात है, ना की ना कि जिन्दगी भर उसके हाथ में कटूरा थमा देने के साथ साधन बनाए रखना तो कि सत्ते गहापने जी विल्कुल भाई हमाचा प्रवक्ता सभा के रूप में नितिन भाई जोले हुए है नितिन भाई एथिहासिक फैसला रहा यहां पर और सुपनिव कोड ने ब्योस् चुत्म नायले का फैसला है और फैसला चुकि दो तीन के अनुपास से है तो यह तो मान लिया जाए कि यह सवरुसम्मत्य का फैसला नहीं था जो कि उसमें CGI भी जैमत नहीं है जब सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ट जैज भी एक राय नहीं है जो समाजी के वस्था में एक नहीं होती नहीं हो सकता है जब सकता है आज हमारे को साथी लोग बात कर रहे हैं प्रदर सेंग की बात कर रहे है जब आथिक आदार पर सामाजी ग्रूप से जो गुवरे उनसे जाना चाहता हूं जिए आखिर ये नौमत क्यों आराजन की जवनत क्यों पड़ी जब देश का सम्मीधान बना उस समय क्या सामाज की बिवस्था एसी थी जिए आपको पता है कि जब हम प्रदर्सन की बात करते हैं तो प्रदर्सन तो उसके बीट में होता है चिसको हम प्रतियोगिता में सामिल प्रतियोगिता में सामिल करने के लिए था कि यह समाज के वो लोग भी जो पूरा भारती समाज है वो किसी जाति मजहाब मत्पन संप्रदास इसका तालूग नहीं था पिछले आजादी के पहले जो समाज में एक बिवस्था थी जिसको बड़ बिवस्था कहते थे वहां प समाज का एक वद्धि जिसके बाट इसको भान पर घच्छा में ब्रह्मन चत्री बहश्था थी। इसके और से जो पचासी परसंट की आवादी जिसको कहते हैं उसको किसी भी तरीके का यानि पसुवत जीवान जीने के अदिकार था उसको मानव जीवकार भी अदिकार नही कि आवस्टता पड़ी और सम्मिधान का अनुच्छेद अर्तिस नित ने दे सकता तक तो जिसमें हैं इसमें आपको मैं चुकि यहां भी दिश्चा कि बहुत लोग बैटे हैं हमारे साथ ही अधिवयक्ता इसलिए भी यह बात कहना जरूरी समझ रहा हूं परना यह बात नहीं हुआ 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 ह अजनेतिक नया, राषी के सभी संस्थों में माईत करेगा, समाजिक नया है, जीवन को अर्ध पूर्णियों मानो परतिष्ठा के साथ रहने योग है, जीवन के पर शुनिश्चित करने का तरीका, तो बात आजाती कि जब किसे बेखिको, मानो की तरीके से भी सम्मान नहीं द किसे होगी और समाजिक नया में उसकी भागीदारी कैसी होगी, उस दोर में संभीधानी तोर में तक चुकि उसमें बावा भीम राव मेटकर जब संभीधान के निर्मान था, उस समित के सद्द्द सदे ड्राप्टिंग कमेटी के अधिश थे, उसमें उन्हों में लड़कर में आर्फिक यह लेकैर हैं, और दलीतों केरिकार को तो ले लिया और दलीतों को स्क्वाइस % का अरक्ष उसमें मिला, लेकिन दलीतों के अलावा है जो ना को दलीतों में सामिल ना बैसे था ना चंत्री था ना बर्मन था लेकिन वह बड़ी आवादी साथ परसं जिसको डक्टर लोहा ने का कि संसोपा ने बांदी गांट सो में पिछड़े पाउ में साथ उस बात के लिए कि वह जो सामाजी और आर्थे ग्रूप से कम जोड़ थे उनकी भागीदारी की बात की गई और इसी के चलते समजब तेस की आजाजी का लंबा समय बित गया तब कहीं चाकर के 20 सेप्टेंबर को 20 दिसंबर उनीस असी को इस देश में बातिस अंसाथ बिंदेशोरी प्रसाज मंडल के नित्रत में एक मंडल आयोग का दिखन किया जाता है मंडल आयोग लगबत दो साल में 12 अगस्त उदिस असी को अपनी रिपोर्ट सम्मित करता है और वो सिपारिश करता है कि समाज का एक बड़ा वर्ग जिसको पिछड़े वर्ग में उन्होंने सामिल किया तमाम सारे उस्ते सदस्ते गूम गूम कर देश में यह वर्ग जो पि जाता है दस साल तक उसको लागू नहीं किया जाता है यानि कि सेद उनीस्तो पचाश के बाद नपे तक का एचालीस वर्षतों का समय था जो लोग समाजी गूप से और आफिक रूप तो पिछड़े रहे उनको समाजी प्वस्ता में लाने की बाती गई लेकि फिर भी क्या अब बाइद आती है आर्थि ग्रूप से निश्य ग्रूप से आर्थिक आदार पर होना चाहिए उनको भी बहुत सारे उसर दिये जाने चाहिए लेकिन ये बात आनी सिच्छाइब है तो क्या मैं पूछना चाहता हूँ अपने तमाम सारे मित्रों से जो हमारे बरिष्ट ल अब बात आती है कि आर्थिक आदार निश्य ग्रूप से कर्मनता और कर्मनता की उपर भी डिपेंड करता है अगर किसी के पास दस वीगे जमीन है लेकिन अगर वो किसी कारों से पुछ अंगती में पड़ जाए और दुराचरन करने लगे पर सामने से कही उदारन है कि मारे गाहों में जो जमीन दार होते थे जो सो सो भीगों के और जमीनों के मालिक रहे आज उनकी जो तीसरी फिड़ी है वो बेचारे अब मैं वो सब नहीं उचकर होगा कि मैं यही कह लग जाता है जितन भाई आज भी समाज में मूँ से रखने पर जिसकी हट्या कर दी जाती हो जो जाने पर सचकों के दोरा उसको क्लास के बाहर मिठाया जाता हो और यहां तो यहां तक कि देश का प्रधब नागरिक राश्पत्य भी क्यों ना बन जा है पिछलों दली सब्सक्राइब को जाता है आपने तो नितर बाई आपने पूरी बात किया लोग इस दी नितर भाई आपने आपने आरतिक आसमानता की बात तो कर दी गरीब को बताया पर जो बीसी कोटे से जो सच्छा में और अज अस्थी स्थिती में है तो उनको आरचल का लाब लेना चाहिए तो फिर गरीबी के आदर सर्विछ लागर हो रहा है तो पर अच्छी बाते करते हैं आपको पथा कि आज क्रेमी लेयर की लेयर लगी हुई है नहीं प्रादलित उसको आरचल का लाब नहीं दिया जाता है आपको यह जानकारी हो नहीं हमें जानकारी है पर लेते सब हैं लेते सब हैं आज में कोई नहीं कैसी बात करो आप बता रहो आपको घटना हो दिला रहो जिस दिन माननी नरेंद मोजी जी की सरकार बनी थी अच्छा देश के अंदर चार तो 86 IPS IPS तो त्यार हो गए थे और उनक क्रिमी लेड गए था उनको बापकर लके लिग डिया नाम पर जो कौ लीकशन ओ चुके ठैनन जाना था लेकिन क्रीमी लेड के नाम पर आई एएटाएसी सर्विस में उनको बागएधा क्रीमी लेड की उनकी परिवारों किता जाच हुई अँग्स तुमें उनका गफिक प तो मैं आपको बता दूं को नमबर यारती होते हैं तो आरच्षल की चलते नियुक्ट कारण कि नंबर भी जादा होते हैं पर समस्च्छा यह होती है कि आरच्षल की चलते उसलेक्ट से नियुक्याएं अब यापका जवाब मैं दो जलूंगा अभी आ सार और मेंमार में चुड़े गड़ए है हमाँ साउनिल कुमार डेवेडी सुवाण महासंगा नृती चुनिल भाई प्रबुद्ध प्रवक्ताओं और जो इस मन्च पे उपस्थित हैं मैं चीज कहना चाहूंगा आज का जो निर्णे आया है जैसे अभी हमारे नितेंद्र भाई ने कहा कि ये निर्णे पांच जजों की बेंच में पांच तीन दो के अंतर से पास हुआ है तो सती ये है कि हमार नहीं है सकते हम ये नहीं कह सकते कि पूर रूप से ये बेंच सहमत नहीं थी तो पूर रूप से अकर बेंच सहमत नहीं थी तो जो विदायक का चुना होता है एक को असी हजार वोट मिलता है एक लाग वाला जीच जाता है तो असी हजार लोग तो उस हारे हुए व्यक्ति क जो जातिगाता समान्यता थी, लोग पिछले थे, जातिविशेश, वर्विशेश के लोग पिछले थे, तो मानि भीमरा, हुम, बेटकर जी और समिधान निर्माताओं ने सोचा की एक समय आवधी के लिए हम आरक्षन देंगे और एक समय के बाद ये सब समानी रूप से आ जा और उस धाचे ने हमें उस चोराहे पे लाके ख़ड़ा कर दिया, कि जहां हम आज भी अज भी उसी आरक्षण की बात कर रहे हैं, अभी हमारे नितेंदर भाईए बात कर रहे थे, की एक वर्डम से उसको मंदिर में नहीं जाने दिया जाता था, स्कूल के बाहर बैठा दिया जाता था, खुमे का पानी नहीं पीने दिया जाता था, ये बातें शायद रिलेवन्ट थी, मैं उनकी बास से सहमत हूँ, लेकिन वो पचास साल पहले की बात थी, इसलिए तो दिया गया था वो आरक्षन, आज की ये घटनाएं बहुत विलुक् चुकी हैं, किस बच्चे को किस विद्याले में रोब दिया जाता है, एक चीज, दूसरी चीज एक बहुत महत्पूर है, मैं ये कहना चाहता हूँ, कि समाजी रूप से आरक्षन, आर्थिक आधार का मैं पक्षधर हूँ, इसलिए कि अर्थ से जो कमजोर है, जो वर्ग वि तो वो अच्छा, रोजगार नहीं प्राथ कर पा रहा है, हम एक चीज जानना चाहते हैं, अपने मीतिंद्र भाईजी से पूछना चाहूंगा मैं, कि योगिता क्या कोई माप दंड नहीं है, अभी T20 मैच चल ला है, अनराग जी, एक प्लेयर तीन मैच नहीं अच्छा खे किसी योग नहीं बच्छे को लाया जाए, किसी नहीं को मौका दिया जाए, लेकिन जब वो आरक्ष्ण की बात आती है, तो हम फिर योगिता को किनारे कर देते हैं, और जातिगत, वर्ग मिसेज की आरक्ष्ण की बात करने लगते हैं, हमारा ये ब्यक्तिगत रूप से भी मनना है, जजवर्धन जी ने बहुत अच्छी बात कहीं, और हमारे जेन calming बहुत अच्छी बात कहीं, कि आर्थिक रूप से ही आरक्ष्ण होना चाहिए, क्योंकि जब आर्थिक रूप से आरक्ष्ण होगा, किसी जाति वर्ध, धर्म, विश्येष, मजभ बच्चा हो, उसको प्रात्मिक्ता मिलनी चाहिए, वो अपनी योगता के आधार पे आगे जाएगा, अरे नितेंद्र भाई, आप ये जान लिए, योगता, योगता जल वायू अगनी की तरह है, कभी बांधी नहीं जा सकती, उसको बांधने का प्रयास नहीं करना चाहिए, ये पीड़ा ह है, ये पीड़ा है हमारे संगठेन की भी, ये पीड़ा हम लोग उने घेली है, मेरा बच्चा भी एक प्रोध्यों की विश्विद्याला में पढ़ता है, जब वो देखता है, उसने प्रयास किया था, C.S. पाने के लिए, C.S. नहीं मिला, और उसको कॉंसिलिंग में आकर क केमिकल में लेना पड़ा, हमने का वेटा कोई बात में आप केमिकल में प्रयास करो, आगे आपका इसमें भी भाविश्या बना सकते हैं, तो आज हम बात करते हैं, कारण ये, लोग कहते हैं कि साब आरेक्षन से समाजिक समानता आएगी, अरे समानता नहीं आ रही है, आरेक जर्मान से, मीडिया के माध्यम से, आप सभी प्रबुद्जनों से, कि हम अपनी विशार शेली को परिवर्तित करें, ये देश बहुत धीक समपदा का देश है, आज इसरों में या बड़े-बड़े संसानों में, हमारे बच्चे क्यों प्रात्मिक्ता पे लिए जाते हैं, जो कि हम बहुत धीक समपदा के धनी लोग हैं, तो जो बहुत धीक समपदा है, इसका हरास नहीं होना चाहिए, और यही बातों के साथ मैं अपनी बात समात करना चाहूंगा, मैं प्रबल पक्षधर हूँ, आर्थिक आधार पर आरक्षन होना चाहिए, किसी ब्यक्ति विश और डाटर भीमराम बेटकर जी दोरा एक समपदान लिखने के बाद, तो ये बात तो बहुत तो बहुत पर जो दलीतों की हालत थी, वो बहुत ही खतरनाक खराब हालत थी, और आपको याद होगा कि दलीतों के साथ मुस्लिमों का भी आरक्षन होगा करता था, जो 54 में खत् कमेटी की रिपोर्ट ने इस पस्ट कर दिया था, लेकिन उसके बाद एक नारा उठा, एक डालाग होने लगे, और सक्ता पस्ट, चुंकि मैं भाजपा के इसलिए नाम ने लूँँगा, उस तो कॉंग्रेस की पार्टी थी, और कॉंग्रेस के तमाम नेता इस बात के लिए बड़ा सवाल तो यह था, उसके बाद से उत्तर प्रदेश ने पूरे देश के कांग्रेस नेताओं ने कहनी छोड़ दिया, कि धर्म के नाम पर अच्छड नहीं होना चाहिए, इसलिए कि देश के अंदर धर्म के ही नाम पर अच्छड रहा है, और अब तक चल रहा है, क्य कि जहां कोई दलित, इसाई हो जाए, या मुस्लिम हो जाए, तो उसका अरक्छड सोयता समापत हो जाता है, पिर अरक्छड नहीं रहता है, तो बड़ा सवाल देखिए कि गौरब जी है कि दलितों का ही अरक्छड था, और धर्म के ही नाम पर अरक्छड था, यह इनको एक बड़ी एक कौम थी हिंदुस्तान की जिसको साधने का काम आरक्छड का लाली पाउ देकर किया गया था, ठीक बात है कि उनके हालात अच्छे नहीं थी, लेकिन यह एक राजनितिक इस्टंट था जो उनको आरक्छड दिया गया रहा है, यह भी राजनितिक इस्टंट था, और मुसल्मानों का राक्छड खत्म करना यह भी राजनितिक इस्टंट था, यह तो बड़ी स्पश्सी बात है, अब जैसे हमारे पैनलिस्ट कह रहे जैसे दिली पिश्वर्दन जी ने एक बहुत बढ़िया बात कई, जो मुझे बहुत अच्छी लगी, कि शिच्छा में आरक्छड होना चाहिए, यह बहुत बड़ी बात है, और जाहर सी बात है कि जब शिच्छित होगा बच्चा तो वो अपने आप टॉप कर लेगा, फिर उसमें उसको आरक्छड की नोगरियों में दरूवत नहीं पड़ेगी, लेकिन कहीं नगई गई, आप भी और हम भी का फैदला ता तीन ने माना, देखिए को यह लोग तंद रहे, बिल्कुल इसमें कोई दो राए नहीं है, लेकिन यह राजनेतिक पार्टियां नहीं है, कम से कम जजजों को तो एक राए होना चाहिए, जहां तीन की होई तो पांच की भी हो सकती थी, भले वो बेमन से करते तो इसमें देखिए, वो राजनेतिक पार्टियां नहीं है, अब जजजों को भी राजनेतिक पार्टियां बना करके ही पेस्ट के जाएगा, तो बड़ा गोरबाई, बड़ा समझने वाली पार्ट, फिर कहीं नहीं है, अभी भाई साब ने से का कि तीन एक हैं, तो उसको बहुमत मान ले जाए, दो नहीं है, तो उनको नहीं है, ऑर अम बात नहीं है, बात सभी बात से बात निकलती है, नहीं भी राजनेतिक नहाईले में राजनीत होने लेगी तो गौरबाई देश का रस्फटर आएगा, अब कर जो हो हाए? कि तीम का ईला क्या माता है हैं घृष शुक्र बिस स्थे और खरणी भावियं मारी करें तो जहां हमारे प्रतिषतला सही होता है उसको तो हम नियाले पर अंगली उठाने लगते हैं। मैंने भी आपकी ही चैनल पर तमाम से इनों पर नियाले पर अंगली उठाई है। हम इस चीज़ से मतलब मुकरेंगे नहीं। उठाई हैं। लेकिन बड़ा सवाल गोरब भाई है कि आरक्षड अगर उनको दिया जा रहा है एक वर् इविन चोधरी जी राजपती हुआ करते थे आप बताईए मंदिर में उनको नहीं जाने दिया गया था यह पचास साल पहले बात नहीं है यह अभी डिल साल पहले बात है दूसरी बात दूजरात में एक दलित लड़के ने सादू के उसके पुजारी के मठके थे पाई पी उसकी आउकात नहीं कि वो खड़ा भी रह जाए उसको नीचे ही बैठना परता है जिम्मेदार इस राजनितिक बेवस्ता है हमारा जो लोगतांत्रिक बेवस्ता भी कहले इसको लेकि लोगतांत्रिक बेवस्ता कहीं तो लोगतांत्रिक परार होगा लेकि यह राजनितिक ब बिल्कुल सही बात है तो यह राजनेदी जो सिस्टम है जब तर यह नहीं सुद्रेगा तो गौरब भाई आप मान के चलिए कि कोई वर्ग हो चाहे मुस्लिम बर्ग हो जाए दली तो ब्रहमालो ठाकुरो कोई वर्ग सुद्रने वाला नहीं है यह बड़ी इस पस्ती बात है अब ठाक को लेकर दो अब यहां पर नितर भाई की आपने बात सुनी आपकी बात को नो ने कहा भी कैसे रेखते हैं इनकी बात को लेकर अब ही सपाग के प्रवक्तर साब बोल रहते हैं मैं उनकी बात से शुरुआद करूँगा उन्होंने एक और एक्जामपिल दिया जिस इतने सालों का रेजरवेशन होने के बावजूद भी अगर गलित सब उनके साथ जुड़ा हुआ है तो इसका मतलब जाती सूचक चीज है वो रेजरवेशन से तो नहीं हट रही है और जलित हो जाने के बावजूद बराशपती बनने के बावजूद उनको मंदिर में नहीं इसका मतलब जाती नहीं होती है जिनका एक्जांपल अभी दिया जा रहा है कि गाउं में अगर ठाकुर सहाथ या पंडित बैटे हैं तो उनके सामने कोई बैट नहीं सकता पानी नहीं पी सकता लेकिन उसी जाती का बच्चा अगर उस जेगए पर SDM या बड़ा दिकारी बनके आएगा तो बढ़ी ठाकुर सहाथ बगलन बैठा के चाय पिलाएंगे वहाँ जाती नहीं आएगे जी सही जाते हैं तो ठाकुर साब उनको बगल बैठा के चाय नहीं पिलाते हैं वो दूर से खड़े होकर के बात कते हैं कि मैं बड़ा ठाकुर हूँ और तुम चोटे ठाकुर हूँ तुम जाती के ठाकुर हो और मैं कद से ठाकुर हूँ तो यहां कुल मिला करके reservation की जो वेवस्ता है अगर किसी गाउं में, किसी छेत्र में संसाधनों की कमी है और उस छेत्र में दलित द्वर के लोग भी रह रह रहे हैं, ठाकूर भी रह रहे हैं सर्वन भी रह रहे हैं, पंडित भी रह रहे हैं और उस गावों में सिक्षा की विवस्था का अच्छी नहीं है, तो वो सिक्षा अच्छी किसी को नहीं मिलेगी, लेकिन रिजरवेशन सिर्फ दलितों को क्यों मिलना चाहिए, ठाकुर बंटिक को रिजरवेशन क्यों नहीं मिलना चाहिए, संसादनों के लाप तो उसको भी नहीं मिल पा रहा है आगे तो भी नहीं बढ़ पा रहा है या जो अन्य सम्वर क्लास के लोग है वो भी आगे नहीं बढ़ पा रहा है कुल मिला करके जो विवस्था इस देश में थी जिनकी वज़े से को पहली बात तो गलत तरीके से प्रस्तूत किया गया है सभागे प्रवक्ता जो चार वण बता रहा है यह जो जो चार वण विवस्थाएं दी हैं किसी सास्त्र में किसी धर्म में नहीं दी हुई है कहीं लिखी हो तो बता दीजे यह जाती के आधार पर नहीं है यह करमकत आधार पर गीता में लिखी है अठारवा अध्याय में लिखी है तैतालिस वे स्लोक में लिखी है यहाँ पर ठाकूर पंडित और S.C.S.T. और किसी और उन्ही को लोग आगे बढ़ा रहे हैं सिर्व राजनतिक लाप के लिए ठीक है जवाब दीजे क्या बोला थे पर किसी बाई के बार देता हूँ कुछ बोला थे निदिर भाई की बार पर आप कि यह आरच्छन की वजह से नहीं है और आरच्छन की वजह से अगर यह होता तो यह अब तक सुधार हो जाना चाहिए और अच्छन आया क्यों था बात यहां मूल प्रस फिर आगया वही पर आरच्छन इसी वजह से तो आया था कि समाज में इस तरीके की कुरिट्कियां ब्यापती और उन्हीं इसका एक इस तरी इतना ब्यापत था कि लोग समाज के बहुत बड़े तपके को जिसको हम यह कह सकते है कि 90 परसेंट आवादी ऐसी थी जिसको अच्छूत की सेड़ी में इसको तखा जाता था जिसके साथ बहुत ज्यादा बहुत बहुत होता इसको सिच्चा के दिखाने थे और यह सिर्फ समाजी मानसिक्ता थी और इस मानसिक् बहुत ज्याद कराने के लिए लिए यह बिवस्ता बनाई गए जिकिन आज भी समाजी ब्ौस्ता ठीक नहीं हो पाई इसके पीछे देशिक अक्वादाय है जिसके लिए आज भी ज़नुरत है कि समाजी भागी-दारी जब तक नहीं होगी लोग आर्तिक और समाजी गूप स संपन नहीं होंगे जब तब प्रसाजनिक दोस्था में नहीं आएंगे तब तक यह ठीक कर जा रहा है कि कम से कम दुएदी जी ने सुनिल भाई ने यह बात स्विकार की कि यह पांग पचाश साल पहले थी ठीक है आज लेकिन आज भी में गवाल की हट्या हो जाती है जी मुझ रखने पर आज भोडी चरणने पर हत्या हो जाती है कि यह क्या देश का हिस्ता नहीं है क्या आज भी गाओ में आज ज़े जाईए मैं चुनाव किया था तो मैं बता रहा हूं सियाको माम्ने तुम्ट नहीं नहीं था उसके सामने से माइलाय निकल रही थी अपने च सामने जाएंघ कर लेंगे तो जूते पहने कर ज़कते का लोगों को सरकार ने जागरु कर रहें लोगों को मिरा कहना ये होते हैं अँड अकोष्वारा एक जिए औा है राहरों खूपों , आप सभावें , हम आप हम इ Lars अप भाइसराब लाई ऑस हम्ला संगांक सावण महासंग की ब्रामनि08 2013 1 rad थैसे महासबा कि इनकी ज़रूते क्यो है Yadho Maasabha भूल गया बारतों सबु तरहागी ज़रूते क्यो किसमेरत बारते है observed सब्सेव ज़र नहीं रहे दृटने फुल घ्याव सिर भूल गया यदो महासबाव त्रह कि को सेय rinse लेकिन तेड़ों को जुड्न में रहना पड़ता है। अच्छा तो बेड़ को वह ऑना थे योगिम भेड़ को अगा। अपर बेड़ को वह नच टाझाए। बेड़ गोह ही है, बेड़ 5% आपानी है। और अज भी जोवाँ परसंट। जो खरफ देख रहे हो लंबर्दार अखेले लाटी लेके निए परते वहा तो सब्सक्राइब करके बाउना पड़ता यह था इस पुल्ड करके बाउना पड़ता यह था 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 तामाजी काना रहा है अपने तब तक आरच्छर क्या वसक्ता रहेगी अप आप आथ आप आथ आप तीन में आते क्या दो में आते हैं तीन में आते कि एस परिस्फेम सब्सक्राइब नहीं हुए है और ये आर्थी कादार पर होना जो समास का कम जोड़ी है उसको भी लाग मिलना चाहिए लेकर मैं एक सब्सक्राइब पार्टी के पुछना चाहिता हूं कि पिछले दो अरसों में जब से लाग हुआ था क्या ये आंकड़ा दे पाएंगे कि ला सब्सक्राइब नहीं है और मैं चाहिता हूं कि आज भी समाज की वही स्थिती है तो देखिए तो बिल्कुल कपोल कल्पित बात है कि वही स्थिती है मैं आपको बता दूं कि जुक्की हम लोग राजनिति में हैं और खास करके राष्टी पर गर्तन दिवस पे और आज़ादी के दिवस पे हम लोगों को तमाम सारे विद्यालियों में ज़ंडा रोहन करने का और वहां जाने का उसर पिलता है वैसे भी तमाम सारे विद्यालियों में जो वार्षिक कारिक्रम होते हैं हम लोग आ जाते हैं तो मैं आपको बताओं गाओं में भी जिन गाओं की चर्चा और गाओं में वही इस्तिती है यह है वो है तमाम सारे प्राइवेट स्कूल छोटे छोटे खुले हुए हैं और जहां पर सो दो सो ती सो की संख्या है और वहां का जो विद्यालियों का संचालक है वो दलिस सवाथ से है एस्सी सवाथ से है और उसके बाद बेवी उस विद्यालियों में ठाकुर का बच्चा भी पढ़ता है पंडित का भी पढ़ता है, यादो का भी पढ़ता है, कुर्मी का भी पढ़ता है, हर जात धर्म का बच्चा वहाँ पढ़ता है लेकिन बिना किसी भेदभाव के, जितने बच्चे निकलते हैं, सारे बच्चे उस प्रिसिपल के पैड चूते हैं थाकुर का बच्चा भी छूता है, पंडित का भी छूता है और दलित का भी छूता है, नमबर एक बात. दूसरी बात ये कि आज तमाम सारे जाहे दलित हो या ओबीसी हो जन्यों सबके हैं लेकिन जहां तक सवाल उठ रहा है कि आरच्छड की बात और आरच्छड को लेकर कि ओबीसी एस्टी की बात हो रही है हम लोग होटलों में जाते हैं पूस्ते बगल में कौन बैठा है या इस प्लेट में पहले किस ने खाया था ना तो होटल में पूस्ते हैं ना तो ट्रेंड में पूस्ते हैं बगल में कौन बैठा है रेजर्वेशन होता है त्रेंड में अभी मैं पश्ची विरुपी का इसका मिज़ब नहीं है कभी गायों में कभी हमाजी भादी दाली नहीं kardeş this no this so तरासने काम अरभ नहीं परूँ परूदे गषे दाकास तो इसी तरीते से लिए भूल जाता है, जाधि नहीं के लाभ ने रहा है। यहां दिरा अजिकाम है, अच्छल कालाब लेहे यहां का सब्सक्राइब भाग को अधर को सब्सक्राइब अधर में होगा जेज़ यहां कि एद वाग इदर वाज से था छोड़ी सेंगरेटीर यहां दिर लॉतिर भाग आउटानी जिखर पूर यहां पूरी नियूड है, हमस और कुछ समय पहले एक टीचर थे एक बिद्याले में उनकी नियत क्या थी कि बच्चों को मार मार करके ठीक करते थी पिटाई करके कि पिटाई करेंगे तब बच्चा पढ़ेगा और वो स्कूल की पिदिष्ठा भी आई थी कि वहां मार अच्छी पढ़ती है बच्चे कंड् लेकिन वो जाद से स्रिवास्तों थे उनके उपर कहीं पे कोई पेपर बाजी बेडिया भाए हमसे उन्होंने खा देखिया ऐसा हो गया हम समझाने गए बातचीत किया प्रेंसमर से बात की कि इस टीचर को निकाल जीजे बिद्याले से लेकिन उन्होंने निकाला ने समझा पुझा के बातचीत वहां खतम होगे लेकिर उसी टीचर ने कुछ समय के बाद करीब 4-6 मेने के बाद पेपर में खबर आई एक बच्चे की पिटाई कर दी तो यह हुआ कि उस टीचर ने उसकी पिटाई की वह सबर टीचर था इसलिए उस बच्चे की पिटाई की क्योंकि तो कभी-कभी यह भी देखने को बिलता है कि एक जैसे कि अभी अधाड़ी दिलिपी ने बहुत उचाई चाप पिल दिया कि छोटे ठाकुर, बड़े ठाकुर की भी हूंका है कि बड़ा ठाकुर मतलब पैसे वाला ठाकुर और उसी के घर में मैं तो गाउं में जाता हूं लड़ने भी जाता हूं और हमने देखा है कि ठाकुर के घर में उसी ठाकुर साहब के घर में सिंह साहब के घर में जो उनके नौकर है ना उनके घोडों को जो चारा पानी करते हैं उनकी गाए भैसों का जुगावर उठाते हैं वो भी ठाकुर साहब ही है लेकिन क्या है वो और जो करवार हैं वो बड़े हैं और उनके सामने वो उनकी चार पाई पर नहीं बैठ सकते हैं तो देखें जो खाई है ना वो आज वे अमीरी और गरीबी की खाई है तो इसलिए इस खाईं को पाट ने किया हो सकता है और एक बात है कि अभी तक OBCCST कहते थे कि भाई समर्णों को तो 50% आरचड मिला हुआ है हमको तो सब मिला कि 50% आरचड है तो अगर उसमें से 10% गरीब कोटों के लिए गरीब कोटे के लिए अगर EWS कोटा उसमें कर दिया गया पढ़ने के लिए तो इसमें दिक्कत किस बात की है अभी तक तो आप के देखें पूरा बैटती है और जितने भी किमिनल मेंटर होते हैं उनकी बात अलग है लेकिसी किराय थी किरभागों बाट दिया जाए किसी किराय थी पूरा सो एक को दे दिया जाए बाकी दूसरे पार्टी को दे दिया जाए तो कुल मिला के जब भी सिविल का मेंटर होता है उसमें हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट मी इसलिए डबल बेंच टिपल बेंच बैटती नहीं तो एक ही जित बैट जाए नहीं जादा जश्टिस इसलिए बैटा जाते नहीं तो हमें नहीं लगता है कि अच्छा निर्णे आने के बाद में कोई बिवाद की इस्तिती है और आज की समय में मैं बता दूँ आपको जब प्रधान मंत्री जी सफाई कर्मियों के पहर दूल रहे हैं और करोना काल के बाद में सफाई कर्मियों का सबसे ज़्यादा सम्मान हो सबसे पहले वैक्सिनेशन सफाई कर्मियों का हो रहा है जिससे की उनकी जान न जाने पाएं ऐसी इस्तिती में हमें नहीं लगता है कि देश के अंदर जो पचास साल पहले इस्तिती थी आज बिलुकुल नहीं है कि अपने सफा प्रवक्ता जी के उपर आना चाहूंगा असलिए मैं पूरी समस्य हमारे समाजी के तार्यबाने की यह है कि हम कुछ आइसोलेटेड केसे को लेकर के बीच बीच में उठाते रहे हैं चूकि हमको अपनी राजनीतिक रोटियां सेकनी है बहुत अच्छी बात क केसी जैन साब ने और यश्वरधन जी ने की आरक्षन व्यक्ति विसेश पे होना चाहिए जाती का कोई आधारी नहीं होना चाहिए और पचास साल पहले की जो मैंने बात की थी आप हमेश्चा ध्यान रखें कि जब ठीजे सर के उपर जाती जिनकी संख्या जादा होती है चर्चा उनकी होती है आज अभी आप कह रहती है कि मूच कार दी जाती है तो जैनोधारी ब्रामन भी एक मंदिर में मार दिया जाता है तो उसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे हमारे दुरभाग यह है कि हम आज भी उसी गटना गटना क्रम को उसको डवल फ्राई करते रह जो गरीब है उसका कोई धर्म नहीं जो गरीब है वो साधन हीन है उसको सिछ्छा में रोजगार में उसके उत्थान के लिए उसको अशर मिलना चाहिए यही मेरे संगठन का कहना है और एक चीज़ और हमारे मैं दो मिनट के समय चाहूंगा एक हमारे सभा प्रवक्ता जी कह रहा थे कि आपका संगठन क्या करता है हमारा संगठन कुछ नहीं करता है हमारा संगठन सवन बच्चों को जो साधन हीन है उन सवन बच्चों को जिनका पिता पल्लेदारी करता है जिनका पिता रिक्षा चलाता है जनों बहने हुए भी लोग रिक्षा चलाते हैं चाल बागे उनके बच्चों के पास में पढ़ने की ववस्था नहीं है हम ना सरकार से लेते हैं ना किसी एंजियो से लेते हैं हम कुछ लोग एकत्र हो करके धन एकत्र करते हैं उन बच्चों को पढ़ने की ववस्था कर रहे हैं और मैं आपको बता दू प्रवक्ता महुद है, कि हम UPSC से ले करके ग्रेड थी तक के भविश में हमारी योजना है, अभी हमने आन-लाइन प्रारम कर दिया है, हम आफ-लाइन कोचिंग भी करने जा रहे हैं, हम सिक्षा वेकार कर रहे हैं, सिक्षा वेकार इसलिए कर रहे हैं, नितिन भाई, जिससे हम प्रारम जी बात बड़ी साफ सी है, जो फैसला जाया है, ठीक है, उसको स्वागत तो सभी को करना चाहिए, हम भी कर रहे हैं, लेकिन ये जो अमीर गरीब वाली खाई जो बताई जा रही है, जो आज दलीतों में भी जो ऐसे वाला है, बहुत उपर है, जो दलीत गरीब है, बिए को जनमों जे ज मह कवाला है, जो आरख छर का माम लाता है, जो इसलीतों पड़ी साफ से बिरोत कर रहा था, और इसको मनचूं से भी करागिया और दमीनी तोर पे भी सकर काम क Tina गया जो जो फैतला आया है, बाकी बहुत जादा इसमे धिल्चसपी नहीं, ना मुझे कह लिए जिए कि अगर आज रहे च्छर समाब्त कर दिया एका सारा तो ये तो बात बिलकुल इस पस्ट है कि बहुत नुक्सान भी होगा जिए हो सकता कि पुछ लोगों को फाइदा हो जाए लेकिन नुकसान भी होगा आज जो अभी हमारे दिली यश्वरदन जी ने कहा उनी अ तो यहां पर चर्चा हुई और चर्चा हुई की तस परसेंट इड़ू है और जरूरी है तो केबल केबल आर्थिक आधार पर क्योंकि जो खाई है वह यहां पर गरीब और अमीर की है सबसे वड़ी खाई यही है और सारी असमानता फिराल आर्थिक ब्योस्थां के आधार पर ही होती है अगर कोई गरीब है तो वह गरीब ही है चाहे किसी बर्का हो और अगर अमीर है तो अमीर ही है चाहे किसी बर्ग का हो तो अगर बास्तव में बदलाओ चाहते हैं बास्तव में चाहते हैं कि समानता हो और सभी लोग समान ध्रम से समान व्योस्था से और समान विवहार बिना बेरभाव के रहे उसके लिए आरच्छड जैसी व्योस्था के उपर अब समिछा करनी पड़ेगी और समिछा भी ऐसी जो एक बहतर विकल्प के साथ आए विकल्प हो अर्चण भी हो पर हो आर्थिक आजार पर तभी बहतर कुछ हो पाएगा तभी युग आगे बड़ेगा और तभी हमारा देश विकास कर पाएगा क्योंकि युगिता कभ आप देख रहे हैं